कलेक्टर ने कन्टेन्वेंट शेत्र का निरक्षन कर, होम आइसोलेशन में रहे कर उपचार करवार है कोरोना पॉजिटीव मरीजों से उनकी तबियत की जानकारी ली कलेक्टर आशिस सिंग निरंतर कंटेंटमेंट शेत्र में जाकर कोरोना पोजिटिव मरीजों से चर्चा कर रहे हैं वे घरगर जाकर उनसे उनकी तबियत के बारे में जानकारी ले रहे हैं कलेक्टर ने आज कोईला फाटक, गांधी नगर, कस्तूरी बाग, प्रेम एवेन्यू एवं अन्य कंटेंटमेंट शेत्रों में होम आईसोलेशन में रहे कर अपना उपचार करवा रहे मरीजों से चर्चा की कलेक्टर ने उनको दिये जाने वाली जानकारी दमाईयों के कीट एवेम चिकिस्सो दुआरा उनके उपचार में किस तरह से कारे किया जा रहा है इसकी पड़ताल की कलेक्टर ने एडियम जीतेंडरसीन चोहान एवेम एसजियम जगदीश महरा के साथ भ्रमन किया एवेम उपचारत मरीजों से मिले लेक्न यहे की शहर में एसिम्टोमेटिक कोरोना पॉजिटिव आने वाले मरीजों को होमा इसोलेशन में रखा जा रहा है वे घर पर ही रहेकर अपना उपचार करवा रहे हैं वर्तमान में एक्टिव कोरोना वाइरस मरीजों में से 40% से अधिक लोग घर पर रहेकर आईसोलेशन में अपना उपचार करवा रहे हैं इन मरीजों की सुवीधा के लिए स्मार्ट सीटी कारले में कमांड एन कंट्रोल रूम बनाया गया है यहां दिन शिफ्ट में डॉक्टर स्टाफ एव एम्बुलेंस की विवस्था की गई है साथ ही मरीजों को घर पर रहे कर ली जाने वाली दवाएं आवशक सामगरी का खीट प्रदान किया जाता है